हाँ जी, गुड आफ्टरनून। एक्चुअली मैं काम कर रहा था उस पर कि आ, क्या बुक लिस्ट आपको आ, बताऊं या क्या बुक लिस्ट होनी चाहिए। फिर मैंने मन में आया कि we are into information age, है ना। अब बच्चों को मैं आपको एक लेक्चर दे दूं बेकार सा गंदा सा कि पॉलिटी के लिए लक्ष्मीकांत पढ़ो, डी डी बासु पढ़ो, ये पढ़ो वो पढ़ो, वो तो बहुत एक माइनर चीज़ है आजकल। But <laughs> you will be surprise कि when we used to prepare तो there was no internet, है ना, and there was no social media है, ब्ला ब्ला ब्ला। हमारा सोशल मीडिया बस वही होता था कि जो लाइब्रेरी में बैठ के कुछ बच्चे पढ़ रहे हैं वही सोशल मीडिया है बस। तो at that time it was अपने आप में एक बड़ा टास्क था कि पॉलिटी के लिए कौन सी किताबें पढ़नी है, हिस्ट्री के लिए कौन सी पढ़नी है। There was as such no information. तो बहुत ज़्यादा कोचिंग इंस्टीट्यूट भी उस वक्त इतने ज़्यादा नहीं होते थे। So we used to inquire from book shops जो आई ए एस की किताबें रखते थे कि हाँ भाई पॉलिटी के लिए कौन सी किताबें ले जाते हैं या हिस्ट्री के लिए कौन से ले आते हैं, ज्योग्राफी के लिए कौन से ले आते हैं, तो वही उठा के ले आते थे हम। एज सच मतलब the whole only even what to read was also important. But एक बात और भी है कि at that time the paper used to be different. तो मैं uh, ये देख रहा था कि when with the changing requirement of the examination, तो मैं आपको सिर्फ ये ना बताऊं कि यार इस पॉलिटी के लिए, हिस्ट्री के लिए, ज्योग्राफी के लिए ये किताबें पढ़ लो। I should make you capable to understand the paper itself. और फिर हम किताब जब डिस्कस करें कि आपको पॉलिटी के लिए ये पढ़ना है, हिस्ट्री के लिए ये पढ़ना है, तो मैं आपको साथ में बताऊं कि इसको कैसे पढ़ना है। That will be a real validation जो आपको शायद नेट पे ना मिले कि हाँ इसको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे पढ़ना है। तो उसके लिए ये जानना ज़रूरी है कि किस तरह के क्वेश्चन आजकल आ रहे हैं। तो मैंने आज आपके लिए एक स्पेशल लेक्चर तैयार किया है। मैंने दो हज़ार उन्नीस के सारे प्रीलिम के एक सब्जेक्ट के पॉलिटिक्स सब्जेक्ट लिया, मैंने पॉलिटी के सारे प्रीलिम के क्वेश्चन निकाल लिए और मेंस के क्वेश्चन निकाल लिए पॉलिटी के। और मैं हम इसको देखते हैं कि किस तरह के क्वेश्चन पेपर में आ रहे हैं, है ना, पेपर में किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं, और आपको अगर मैं टेक्स्ट को सजेस्ट करता हूँ तो क्या मतलब है और कैसे उसको आगे पढ़ना है। तो दो तीन लेक्चर आराम से लगाएंगे इस पर, चर्चा करेंगे इस पर और समझेंगे इसको अच्छे से, सो that कि कोई आपके मन में डाउट ना रहे कि अगर कोई किताब पढ़नी है कैसे पढ़नी है, या नई किताब आपको कोई मिलती है then you will be in a position to make उसको यूज it, है ना, rather than accept it completely और रिजेक्ट it completely. आप उसको यूज़ कर पाओगे कि ठीक है इसमें से मैंने इतना काम पेपर में इस तरह का आता है तो इसमें से ये चीज़ अच्छी है तो मैं निकाल लेता हूँ इसमें से, ठीक है ना। ठीक रहेगा ये approach, rather than giving you a thirty minute lecture on कि ये पांच किताबें पढ़ लो, ये पांच किताबें पढ़ लो। Let us devote time on it. Mentoring program है ये, ये कोई आपका लेक्चर प्रोग्राम तो है नहीं है। तो एक बार बोलो येस और नो, मज़ा आएगा, मज़े लेने।
तो शायद अपने आप ये काम ना कर पाओ आप, तो क्योंकि बिखरे होते हैं पेपर में कई बार क्वेश्चन पॉलिटी के, तो एक जगह पे हमने निकाल के आपको दिए, ठीक है ना। चलो that's good. तो अब देखो ना, पॉलिटी पे क्वेश्चन अगर हम देखें, देखना शुरू करें, आपने चाहे पॉलिटी पढ़ी हो चाहे नहीं पढ़ी हो, मैं आपको बताऊंगा कि ये क्वेश्चन जैसे आया हुआ है या ये क्वेश्चन आया हुआ है, तो बेसिकली जब आप when you start studying तो आप किस लेवल का पढ़ते हो and how your level increases, है ना। और ये जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है ये लेवल वन का है या लेवल टू का है या आगे लेवल थ्री का है, कि जब आगे आगे आप पढ़ते हो तो आगे होगा, अभी नहीं होगा, है ना। चलो गुड, सारे आगे हैं, चलो गुड। तो अब ये देखो पहला क्वेश्चन क्या आया। अब देखो ना, which one of the following suggested that governor should be an eminent person from outside the state, eminent person from outside the state, from outside the state and should be detached figure without intense political links or should not have taken part in politics in the recent past. अब मैं बताने वाला आपको यहाँ पे, मैं आपको ये बता रहा हूँ, देखो अब गवर्नर पे क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन गवर्नर का है। अब आप कोई भी किताब पढ़ोगे तो पहले गवर्नर का क्या करोगे, गवर्नर गवर्नर की क्या कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हैं, कैसे उसकी इलेक्शन या सिलेक्शन होती है, है ना, गवर्नर की पावर्स क्या हैं, या गवर्नर के साथ कौन से इश्यूज रिलेटेड हैं, ये करोगे। अब क्वेश्चन आया है कि कौन सी आ, कि, किस कमेटी या कमीशन ने सजेस्ट किया है ये। अब ठीक है, आपने पढ़ लिया पेपर में कि ये कमेटीज ने गवर्नर पे सजेस्ट किया, लेकिन अब उसके भी अंदर पूछा गया, मतलब ये आपके जो लेवल ऑफ डेप्थ रिक्वायर्ड है इस क्वेश्चन को करने के लिए, it is much higher, और स्टैटिक क्वेश्चन है ये, मच हायर। तो आप ये नहीं कर सकते कि ठीक है कोई भी किताब गवर्नर की उठा ली उससे ये क्वेश्चन हो जाएगा, नहीं होगा इससे क्वेश्चन। ये ये require lot of depth, depth चाहिए। अब इस डेप्थ तक कैसे पहुंचना है मैंने आपको वो सिखाना है। आप सारे क्वेश्चन देखो, आप एक क्वेश्चन नहीं मैं कह रहा, आगे सारे क्वेश्चन डिस्कस करूंगा मैं। तो हमने क्या करना है कि ठीक है, आपको हर कोई कह देगा लक्ष्मीकांत पढ़ लो, आपको हर कोई कह देगा डी डी वासु पढ़ लो, बट कोई क्या आपको ये सिखा रहा है कि यार किस डेप्थ, उस डेप्थ तक जिस डेप्थ के क्वेश्चन आ रहे हैं वहां तक कैसे पहुंचना है, या कैसे कॉन्फिडेंस ड्रॉ करना है कि मैं I have reached at that depth. That is the most important thing, कि आप सरफेस पे लेके रह गए।
Now number of students come to me and show the notes कि सर ये नोट्स बनाए पॉलिटी के, देखो। तो मैं क्या उसमें देखता हूँ, मैं क्या देखता हूँ कि वेदर ये कैंडिडेट फर्स्ट डिग्री का है, सेकंड डिग्री पे पहुंच गया, थर्ड डिग्री पे पहुंच गया, क्या ये यूपीएससी डिग्री पे पहुंचा है, क्या हाँ जिस तरह के क्वेश्चन यूपीएससी में आते हैं क्या उस डिग्री के नोट्स हैं ये, या उस डिग्री के डेप्थ इसमें बच्चे ने इंक्लूड करी है। Because हमारे माइंड में तो सारे जो पिछले बीस साल के क्वेश्चन जो आए हुए हैं वो फ्लोट कर रहे हैं ऐसे ऐसे, तो हमें नोट्स देख के पता लग जाता है कि यार ये क्वेश्चन यहाँ आया था, ये क्वेश्चन यहाँ आया था, ये क्वेश्चन है, डेप्थ है इसकी। तो with reference to types of questions and changing pattern जो डेप्थ रिक्वायर्ड है उसके अकॉर्डिंग आपके नोट्स बनने चाहिए। बुक भी तभी पढ़ने का फायदा है। तो बुक कैसे पढ़नी है उस वो सिखाना है मैंने आपको, आ, क्या कौन सी पढ़नी है वो तो बता ही देना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए एक बार। सेकंड क्वेश्चन है with reference to the constitution of India. मैं आपको फिर क्या कह रहा हूं, मैं क्या करूंगा, फर्स्ट सेकंड थर्ड डिग्री, मतलब डेप्थ ऑफ नोट्स रिक्वायर्ड या depth of book reading required, उससे क्लासिफाई करता हूं। First degree, second degree, third degree, third degree तक करते हैं। थर्ड डिग्री मतलब यूपीएससी डिग्री, ठीक है ना। अब with reference to the constitution of India consider the following statement, no high court shall have jurisdiction to declare any central law to be constitutionally valid, an amendment of the constitution can not be called upon question by the Supreme Court of India, ठीक है ना। अब ये सेकंड डिग्री का क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन अगर आप पढ़ोगे तो नॉर्मल आ जाता है, सेकंड डिग्री का क्वेश्चन मानेंगे, आसान भी नहीं है लेकिन थर्ड डिग्री का भी नहीं है, मतलब बहुत ज़्यादा डेप्थ भी रिक्वायर्ड नहीं है, ये कर लेते हो आप, बाय प्रोसेस ऑफ एलिमिनेशन भी हो जाता है। Now third question जो है आपका, in the context of polity which are the following would you accept as most appropriate definition of liberty. ये आपको डीडी वासु में नहीं मिलेगा, कहीं नहीं मिलेगा, ये आपकी जनरल रीडिंग है, जनरल अंडरस्टैंडिंग है। इसको हम पॉलिटिक्स के इंट्रोडक्शन में कवर करते हैं कि लिबर्टी, फ्रीडम, जस्टिस क्या होता है ये। लेकिन ये एब्स्ट्रैक्ट क्वेश्चन है, third degree question, rather third degree से भी ऊपर है कि आपकी एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग चाहिए। तीन क्वेश्चन हो गए। चौथा देखो जरा, with reference to constitution of India prohibitions or limitations or provisions contained in ordinary laws cannot act as prohibitions or limitations on the constitutional power under Article one forty-three. What could mean, what could mean which of the following? It could mean which, which one of the following? अब देखो ये क्वेश्चन जो है आपका, ये टिपिकल थर्ड डिग्री का है कि जब आप एक पॉलिटी के पढ़ने के लेवल तक पहुंच जाओगे तब आर्टिकल वन फोर्टी टू तक पहुंचोगे, नहीं तो आप तो आप तो basic fundamental right, D P S Ps यही पढ़ते रह जाते हैं हम। हम्म इतने डेप्थ वन फोर्टी टू, one forty three तक तो हम आ ही नहीं पाते। Prohibitions and limitations of constitutional powers under one forty three, one forty two. तो ये थर्ड डिग्री का क्वेश्चन है अगेन, बस समझते जाना कि कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं, आगे लेके आऊंगा फिर इसको मैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आप, with reference to legislative assembly of state, consider the following statements. The governor makes a customary address to members of house at the commencement of first session of the year. When a state legislature doesn't have a rule on a particular matter, it follows the Lok Sabha rule on that matter. ठीक है ना। अब ये बेसिकली क्वेश्चन जो है इसको आप again you can ask, consider it a second degree question कर लेते हो आप, लेकिन सीधा पावर्स ऑफ लोक स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली पे नहीं है, ये एनालिसिस के ऊपर है कि when we compare legislative assembly with the parliament Lok Sabha, है ना, इन दोनों के कंपैरिजन पे क्वेश्चन आया, मतलब सेकंड लेवल पे का है कि आपने पावर्स ऑफ लोकसभा पढ़ लिया, पावर्स ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली पढ़ लिया, अभी कंपैरिजन के ऊपर क्वेश्चन आया। ये जो पूछे हुए हैं ये कंपैरिजन के से निकलते हैं, है ना, दोनों, पहला उस स्टेट है, सेकंड कंपैरिजन से निकलेगा। तो सेकंड डिग्री का क्वेश्चन है कि जब आप एनालिसिस स्टेट पे आ जाते हो। Next is which article of the constitution regards one's right to marry the person of one's choice. ठीक है, ये सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है, ये फर्स्ट डिग्री का क्वेश्चन है। ये जब आप पहले पढ़ते हो, जब आप लेक्चर कोई भी सुनोगे कि आर्टिकल उन्नीस बीस, right to life, right freedom of religion, इसी में आ जाएगा कि ठीक है, आप उससे इंटरप्रेट कर पाओगे। डायरेक्ट नहीं है फिर भी it requires interpretation, it requires interpretation, लेकिन उतनी कैपेबिलिटी आपके अंदर होगी कि आप कर लोगे। Next, consider the following statements. The forty fourth amendment of the Constitution of India introduced on article placing election of Prime Minister beyond judicial review. ठीक है ना, Supreme Court of India struck down ninety ninth amendment to the Constitution of India as being violative of the independence of judiciary. अब देखो क्वेश्चन ये क्या पूछा है। अब ये आर्टिकल जो अमेंडमेंट्स ऑफ the constitution के ऊपर क्वेश्चन है, ये अमेंडमेंट प्रोसीजर पे नहीं है। नॉर्मली हम जब हम अमेंडमेंट पढ़ते हैं तो क्या पढ़ते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड कितने कितने तरीकों से किया जा सकता है। फिर हम पूछते हैं कि हाँ सबसे इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स कॉन्स्टिट्यूशन की कौन कौन सी हैं, है ना। फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट एक्ट आपने बड़ा फेमस सुना है, है ना। ऐसे हम आठ दस पंद्रह कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स हम स्टडी करते हैं जो सिग्निफिकेंट मानी जाती हैं। तो ये अब फर्स्ट डिग्री पे आ गया कि अमेंडमेंट प्रोसीजर क्या है, सेकंड डिग्री पे आ गया इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स कौन सी हैं। ये क्वेश्चन अगेन थर्ड डिग्री का है कि when you extend your purview of studying the amendments, बहुत मोटी मोटी अमेंडमेंट्स को छोड़ के जब आप सेकंड लेवल की अमेंडमेंट्स पे जाते हो, है ना, आपके पास सारी अमेंडमेंट्स हैं, आपने उसमें से तीस अमेंडमेंट चालीस अमेंडमेंट को टिक मार्क कर दिया कि पेपर में ये आ सकती हैं, चाहे प्रीलिम में चाहे मेंस में, है ना। तो उसमें से सेकंड लेवल पे है कि जो फर्स्ट फ्लैश वाली अमेंडमेंट्स हैं सबसे इंपॉर्टेंट, मिनर्वा मिल्स केस के थ्रू, ये थ्रू, उसको छोड़ के जो अमेंडमेंट्स हैं, हम्म तो मतलब ये थर्ड डिग्री का क्वेश्चन मैं इसको मानूंगा। अब next is consider the following statement. The notion of the notion the motion to impeach a judge of the Supreme Court cannot be rejected by Speaker of the Lok Sabha as per the Judges Inquiry Act nineteen sixty-eight. सोचो, the Constitution of India defines and gives details of what constitutes incapacity and proved misbehavior of the judges of the Supreme Court of India. Lego ji, the details of the process of impeachment of judges of Supreme Court of India are given in Judges Inquiry Act nineteen sixty-eight. The motion, if the motion for the impeachment of a judge is taken up for voting, the law requires the motion to be backed by each house of the parliament and supported by a majority of the total membership of that house by not less than two thirds of the total members of that house present and voting. अब बताओ क्या कहोगे इसको आप? ये फर्स्ट का है, सेकंड का है, थर्ड डिग्री का है? बताओ जी, अपने आप बताओ। अब आप कमेंट, आपके अंदर कैपेबिलिटी होनी चाहिए जानने की कि हाँ यार ये क्वेश्चन अब अगर अब ये क्वेश्चन सीधा है इम्पीचमेंट ऑफ जजेस का। अब आप फर्स्ट डिग्री में जब आप जज जुडिशरी तैयार करते हो तो इम्पीचमेंट ऑफ अ जज कितनी बड़ी प्रायोरिटी है। हम जजेस पढ़ते हैं, सुप्रीम कोर्ट पढ़ते हैं, पावर्स ऑफ सुप्रीम कोर्ट पढ़ते हैं, जुरिस्डिक्शन ऑफ सुप्रीम कोर्ट पढ़ते हैं, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी पढ़ते हैं हम, है ना, है ना, यही पढ़ते हैं। अब एक जज को कैसे इम्पीच किया जाता है? चलो ठीक है, इम्पीच के लिए टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए, हमें पता है, लेकिन क्या हम ये इतनी डिटेल करते हैं इम्पीचमेंट की? मैं कहता हूं कि आप ये सिर्फ हम ना सिर्फ यही पढ़ते हैं, the motion of impeachment, maximum जजेस इंक्वायरी एक्ट को रेफर कर देगा। मतलब इम्पीचमेंट का जब आप अगर मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन तैयार करो तब ये सारा कवर होगा। तो हम लास्ट एस्पेक्ट है ये का in a way impeachment of a जज, तो थर्ड डिग्री का क्वेश्चन बनता है। आप ये बात समझ लो, आप चाहे लक्ष्मीकांत पढ़ लो, चाहे डी डी बासु पढ़ लो, चाहे कोई और भी किताब पढ़ लो, स्टैंडर्ड टेक्स्ट, कोई फर्क नहीं पड़ता। स्टैंडर्ड टेक्स्ट पढ़ोगे तो सारी चीजें ये उसके अंदर आपको इधर से उधर मिली जाएंगी, लेकिन बात यह कि क्या आप उस पॉइंट तक पहुंच पा रहे हो जो पेपर में क्वेश्चन आ रहे हैं? क्या वहीं तो नहीं अटक रहे, फर्स्ट और सेकंड डिग्री तो नहीं अटक रहे?
कई लोगों की तैयारी तो फर्स्ट और सेकंड डिग्री तक ही खत्म हो जाती है and they work very hard. बच्चे बहुत हार्ड वर्क करते हैं लेकिन प्री नहीं क्लियर कर पाते पांच पांच बार में। क्यों नहीं बात कर पाते? क्योंकि वही चीज वो फर्स्ट डिग्री को बार बार रिवाइज करी जा रहे हैं। फर्स्ट डिग्री, कई बच्चे फर्स्ट डिग्री तक घूमते रहते हैं, कई बच्चे सेकंड डिग्री तक वापस आते रहते हैं, second first second first second first. अब जो इस मायाजाल से निकलेगा वो तभी जो थर्ड डिग्री तक पहुंचेगा, जो फोर्थ डिग्री की बात करेगा। कंटेंट नहीं बढ़ाएगा अपना, ये नहीं बढ़ाएगा कि दस किताबें और उठा ली फिर तो फर्स्ट डिग्री तक, फर्स्ट और सेकंड तक ही पहुंचते रह जाओगे। टेक्स्ट वही है, स्टैंडर्ड टेक्स्ट उठा रहे हो, सब कुछ मिल जाएगा आपको उसमें। क्वेश्चन कोई बाहर से नहीं आए हुए, डेप्थ ज्यादा है, बस डेप्थ ज्यादा है, depth is more, depth is more. मैंने आपको बता दिया क्लियरली कि अगर जुडिशरी करते हो तो फर्स्ट डिग्री तक आप ये करोगे, सेकंड डिग्री तक आप ये करोगे, थर्ड डिग्री पे जाके आओगे, और क्वेश्चन थर्ड डिग्री का ही है। तो मेरे लिए बिल्कुल ये इंपॉर्टेंट नहीं है बच्चों कि तुम लक्ष्मीकांत पढ़ते हो या डी डी बासु पढ़ते हो या फलाना पढ़ते हो, ढिमाका पढ़ते हो। मेरे लिए तो इंपॉर्टेंट ये है कि क्या आप थर्ड डिग्री तक पहुंचे, कि आपकी वो जो डेप्थ है वो डेप्थ एक बार में कभी भी नहीं आती। ऐसा मत सोचना कि भाई हाँ आज आप किताब लेके बैठोगे और उसको महीने में पढ़ लोगे और थर्ड डिग्री तक पढ़ लोगे। थर्ड डिग्री कभी भी ऐसे अचीव नहीं होती, थर्ड डिग्री स्टेप्स में अचीव होती है। नहीं तो ऐसा होगा क्या कि आप दस दिन लगा के चैप्टर एक ही पढ़ोगे लक्ष्मीकांत का कि भाई फंडामेंटल राइट ही पढ़िया बस, फिर फ्रस्ट्रेट हो जाओगे कि अरे ये तो मेरा हफ्ते में तो यही पढ़ा गया, बाकी पॉलिटी कब करनी मैंने। तो it's both, we have to learn the art of how, कि मुझे कैसे करना है, कैसे थर्ड डिग्री को अचीव करना है। यही आर्ट है यूपीएससी में कि कैसे आप उस लेवल तक अपने आप को लेके जाओ। Now next is nine schedule. एक जो क्वेश्चन आया हुआ है पेपर में, ये देखो। अब ये क्वेश्चन देखो कैसा है, मुश्किल क्वेश्चन नहीं है, सिंपल है। The nine schedule was introduced in constitution of India during prime ministership of, अब ये नहीं पूछा कौन सा ईयर में है, ये नहीं पूछा नाइन शेड्यूल में क्या है। अब बेहद आसान क्वेश्चन है ये, जिसको नाइन शेड्यूल का पता है कि हाँ जी एट आठ शेड्यूल तो कॉन्स्टिट्यूशन में ही थे, नौवां शेड्यूल ऐड हुआ नाइनटीन फिफ्टी में, अर्ली फिफ्टी में या नाइनटीन फिफ्टी वन में ऐड हुआ, तो आप इजीली फिर मेकआउट कर सकते हो कि फिफ्टी वन में ऐड हुआ है तो जवाहरलाल नेहरू जी के टाइम पे ही होगा, है ना। तो ये फर्स्ट डिग्री का क्वेश्चन मैं मानूंगा कि easily you can make out कि Jawaharlal Nehru is the answer. ये तो जब आर्टिकल्स एंड शेड्यूल्स करोगे तो उसमें आ ही जाता है, ये नहीं आएगा कि कि कौन से प्राइम मिनिस्टर के काल में था, लेकिन उसने उसने आपकी डायरेक्ट क्वेश्चन ना पूछ के अप्लाइड पूछ लिया। ठीक है जी। Now next question है, consider the following statement. The Parliament Prevention of Disqualification Act exempts several posts for disqualification on the ground of office of profit. The above mentioned act was amended five times. The term office of profit is well defined in the Constitution of India. अब ये क्वेश्चन सीधा सीधा करंट पे था, क्योंकि करंट में ऑफिस एंड प्रॉफिट का इशू आ रहा था सुषमा स्वराज जी के केस में और केसेस में कि ऑफिस एंड प्रॉफिट किसको कहा जाएगा, है ना। तो इसलिए ये क्वेश्चन करंट का था, ये मैं इसको फर्स्ट डिग्री का मानूंगा और ये बहुत मुश्किल क्वेश्चन नहीं है, बहुत सिंपल क्वेश्चन।
अब second, which should under which schedule of constitution of India can transfer of tribal land to private parties for mining be declared null and void? अब ये शेड्यूल हम करते हैं। अगेन उसने ये नहीं पूछा कि ये जो ट्राइबल एरियाज या शेड्यूल्ड एरियाज को मैनेज करने के लिए कौन सा शेड्यूल है, उसने ये नहीं पूछा, उसने अप्लाइड पूछ लिया। देखो इनडायरेक्ट पूछते हैं यूपीएससी में, जो फर्स्ट डिग्री का क्वेश्चन है ना उसको भी सेकंड का बना देते हैं, so that person should apply mind. ये नहीं पूछा कि कौन सा शेड्यूल जो है it relates to management of tribal areas, उसने पूछ लिया कि किस शेड्यूल के अंदर, कंफ्यूजन डाल दिया, बस बच्चा सोचता रहेगा। तो अगेन इसको मैं सेकंड डिग्री का क्वेश्चन मान लूंगा, बट आसान है ये। चलो ये तो ये है। अब अब मेंस के देखो, आप मेंस के देख के आपको और मजा आएगा कि भाई ये देखो क्वेश्चन ही क्या है, अब कौन सा ये किस लेवल के क्वेश्चन है, you can easily make out. हाँ, पहला क्वेश्चन देखो, do you think constitution of India does not accept the strict separation of powers, rather it is based on principle of check and balances, rather it is based on checks and balances. Hmm अब ये जो हमारे एग्जीक्यूटिव है, लेजिस्लेचर एंड जुडिशरी है, थ्री हमारे अगर सेपरेट विंग्स हैं कॉन्स्टिट्यूशन के या इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम के, वो कहते हैं it doesn't accept the principle of separation of power but it is based on the principle of checks and balances. Not a easy question, it's a typical third degree question. उसने ये नहीं पूछा what are separation of what is separation of power and how it is ensured, critically examine the separation of power thing. उसने सेपरेशन ऑफ पावर पूछा है और फिर बताया कि कैसे ये चेक्स एंड बैलेंसेस क्रिएट करते हैं। दो क्वेश्चन अलग अलग बनते हैं। Second question, the central CAT पे क्वेश्चन आया, which was established for redressal of grievances and complaints by or against central government employees, nowadays is exercising its power as an independent judicial authority, explain. Now again ये क्वेश्चन ये नहीं आया कि कैट की पावर्स क्या हैं, कैट क्या करता है क्या नहीं करता। अगर फर्स्ट डिग्री का होता तो पूछते कि कैट सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल क्या है, what are its powers, है ना, या अंडर which article, अगर प्रीलिम में आता तो under which article administrative tribunals ये कैट एस्टेब्लिश हुआ है। और सिंपली पावर्स पे क्वेश्चन आता कि what are the functions of CAT. लेकिन क्वेश्चन क्या पूछा है उससे भी अगला, which was established for the redressal of grievance, लिख ही दिया फंक्शन क्या है उसका, redressal of grievance of complaints और अगेंस्ट सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज, ये लिख दिया इसने। साथ में कहा है कि एस्टेब्लिश इसलिए किया गया था but it is exercising its power as an independent judicial authority, explain. अब ये बहुत ही अगला लेवल का एनालिसिस है, again a third degree question, बिल्कुल थर्ड डिग्री क्वेश्चन है ये।
अब आपने जब क्लास अटेंड करनी है तो ठीक है, क्लास में टीचर ने क्या करा देना कि कैट कैट क्या होता है, वो भी अच्छी क्लास वाला बंदा जो है, जो अच्छा टीचर है वही कराएगा कैट, बाकी तो छोड़ ही जाएंगे कि छोड़ो क्या करना है कैट को। आपको मैक्सिमम फंक्शन ऑफ कैट करा देगा वो। आगे आप डी डी वासु पढ़ोगे उसमें कहीं ना कहीं अंदर लिखा हुआ मिल जाएगा आपको, या आप लक्ष्मीकांत पढ़ोगे तो अंदर लिखा हुआ कहाँ मिल जाएगा कि हाँ यार ये इशू डिस्कस किया गया है, लेकिन क्या है आप उस डिग्री तक पहुंच पाए, क्या आप उस डिग्री तक पहुंच पाए? देखो जी, what are the methods used by farmer organisation to influence policy makers in India and how effective are these methods. अब ये सिंपल क्वेश्चन है, ये प्रेशर ग्रुप्स पे क्वेश्चन है। Farmer organisation is a pressure group question, अगर किसी बच्चे ने ठीक किया, लेकिन वो भी डायरेक्टली नहीं पूछ लिया। What are the method used by pressure groups to influence policy makers in India and how effective are these methods, तो ये डायरेक्ट होता, लेकिन उन्होंने सेकंड डिग्री का बना दिया इसको, फर्स्ट डिग्री के क्वेश्चन को, कि फार्मर ऑर्गेनाइजेशन पूछ लिया। अब आधे बच्चे तो ये सोचेंगे फार्मर ऑर्गेनाइजेशन चीज़ क्या है ये, जिन्होंने कंसेप्ट को समझा नहीं है। तो farmer organisation is nothing but a pressure group, लेकिन पॉलिसी मेकर को इन्फ्लुएंस करने के लिए क्या मेथड यूज़ करती है प्रेशर ग्रुप, और कैसे ये मेथड क्या इफेक्टिव होते हैं, क्या उनकी मांगें पूरी होती हैं, क्या पॉलिसी में चेंजेस होते हैं। ये अगेन क्वेश्चन करंट के ओवरटोन में था, जब एम एस पी को लेके या जो ये फ्रीक्वेंट धरने होते हैं, जैसे आजकल फार्म बिल को लेके फार्मर ऑर्गेनाइजेशंस बड़ी एक्टिव हुई हुई हैं, है ना। तो अब ये रो, रेल रोको, रास्ता रोको, वहाँ धरना, यहाँ धरना, है ना, जो ये चीज़ें हो रही हैं basically they are acting as a pressure group. वो कहीं ना कहीं सेंट्रल गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट्स को प्रेशराइज कर रही हैं कि आप इसको चेंज करो या कुछ भी इसमें अमेंडमेंट्स लेके आओ एज पर रिक्वायरमेंट। तो ये क्वेश्चन मैं इसको सेकंड डिग्री का मान लेता हूँ, है ना, क्योंकि थोड़ा सा एप्लीकेशन इसके अंदर आ गया है। अब आप थर्ड क्वेश्चन देखो, fourth question, from the resolution of contentious issues regarding distribution of legislative powers by the courts, principle of federal supremacy and harmonious construction have emerged. <laughs> अब ये कौन से, आप कौन से मतलब लेवल का मान रहे हो इसको? अगर किसी ने पॉलिटी आप में से पढ़ी है या कभी ग्रेजुएशन में पढ़ी है, पोस्ट ग्रेजुएशन में पढ़ी है, now what do you think is the level of this question? Is it second और थर्ड और फर्स्ट? मतलब मैं आपको इतना बता रहा हूँ कि सेवेंटी परसेंट आधे बच्चों को क्वेश्चन समझ नहीं आना कि पूछ रहा क्या रहा है ये।
क्योंकि क्वेश्चन बड़ा वेग है। Regarding distribution of legislative powers of the courts, principle of federal supremacy and harmonious construction have emerged. Again ये थर्ड लेवल डिग्री का क्वेश्चन है, नॉट इसको पॉलिटिकल थ्योरी नहीं कह सकते बेटा, it is more of applied, it is these are the issues which actually, देखो होता क्या है कि जब when constitution एक प्रोविजन बनाता है, सपोज कॉन्स्टिट्यूशन ने आर्टिकल इक्कीस बना दिया, कॉन्स्टिट्यूशन ने कहा ना कि हर इंडिविजुअल एक उसके पास एक राइट टू लाइफ है, ठीक है ना। अब जब ये कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आर्टिकल डल गया, उसका अपना एक इंटेंट था, बट ऐसे जैसे जैसे टाइम गोज बाय तो कॉन्स्टिट्यूशन के जो आर्टिकल्स हैं या प्रोविजंस हैं basically they what to say face the challenge of time, face the challenge of changing time ना। उससे क्या होता है कि number of issues timely crop up, कई इश्यूज क्रॉप अप होते हैं कि क्या ये राइट टू एनवायरनमेंट है, it's a right to life, right to education क्या लाइफ है, ऐसे ऐसे कई चीज़ें आती रहती हैं। तो these are this question is pertaining to the emerging issues relating to the subject matter in question. आपको देखना पड़ता है, ये थर्ड डिग्री पे आती है आपकी समझ कि आप यहाँ पे कोई बुक काम नहीं आती, फिर आपका एटीट्यूड काम आता है, आपकी way of how you prepare for the exam वो काम आता है, how you prepare for the exam ये काम आता है। ये नहीं काम आता कि आपने आ, कौन सा रट्टा मारा है, कौन सी किताब पढ़ी है। तो जो ये मैं ये मेंटरिंग लेक्चर जो हम कर रहे हैं, इसका मकसद यही है कि आपको ये सारे इस तरह से सब्जेक्ट्स में डिस्कस करूंगा, पढ़ाएगा कोई भी आपको, लेकिन ट्रैक पे मैंने रखना है कि हाँ यार हम जो पढ़ रहे हैं वो रेलिवेंट पढ़ रहे हैं नहीं पढ़ रहे अल्टीमेटली। अब उसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, what can France learn from the Indian constitution approach to secularism, third degree typical. कहाँ से क्वेश्चन ये हो जाएगा अगर आपकी समझ डेवलप नहीं है, अगर आपने ये मन में सोचा नहीं है कि मैंने first degree, second degree, third degree पे पहुंचना है। क्वेश्चन मुश्किल नहीं है लेकिन है थर्ड डिग्री का, मतलब अगर बच्चा वहां तक पहुंचा, जो कोई भी पहुंच सकता है, आप भी पहुंच सकते हो, लेकिन बशर्ते आप पहुंचना चाहो, बशर्ते आपको पता हो कि हाँ मुझे उस डायरेक्शन में जाना है, तभी आप वहां तक पहुंच पाओगे ना। नेक्स्ट देखो, on what grounds people's representatives can be disqualified under Representation of People Act nineteen fifty-one. Also mention the remedies available to such person against the disqualification. Simple question, first degree. Thank God. <laughs> एक क्वेश्चन तो फर्स्ट डिग्री का आया, ये क्वेश्चन तो फर्स्ट डिग्री का मानते हो।
हाँ जी, comment. Is it a first degree question? Can you comprehend? ये हम रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट अच्छे से करते हैं। ये गवर्नेंस का पार्ट है आपका, एक तरह से पॉलिटी का पार्ट कह लो, गवर्नेंस का पार्ट कह लो। और इसके अंदर सीधा करते हैं कि राइट्स ऑफ क्या डिस्क्वालिफिकेशन है, डिस्क्वालिफिकेशन की ग्राउंड्स क्या हैं और कैसे रेमेडीज हैं उस बंदे के पास, ये तो हम करते ही करते हैं। पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है ये। Now parliament's power to amend the constitution is a limited power and it cannot be enlarged into absolute power. In the light of this statement, explain whether Parliament under Article three sixty-eight of the Constitution can destroy the basic structure of Constitution by expanding its amending power. कितना स्पेसिफिक क्वेश्चन है देखो, ये कितना स्पेसिफिक क्वेश्चन है। अभी क्वेश्चन समझ के लिखना मतलब it is not easy, it's a third degree question. लगने को लिखने को ये सेकंड डिग्री लग रहा है, लेकिन है ये थर्ड डिग्री, क्योंकि in the context of that statement आपको लिखना है, in the context of that statement लिखना है कि whether parliament under article three sixty eight of the constitution can destroy the basic structure. मतलब आधे बच्चे ये लिख के आएंगे कि बेसिक स्ट्रक्चर पार्लियामेंट डिस्ट्रॉय कर सकती है या नहीं कर सकती, जबकि क्वेश्चन ये नहीं पूछा उसने। क्वेश्चन पूछा है in the light of this statement. आपको स्पेसिफिक बेसिक स्ट्रक्चर जो है उसकी बात की गई है कि limited power can it be enlarged to absolute power, कि कुछ भी कर ले पार्लियामेंट। तो आपको बताना पड़ेगा कि कैसे जो लिमिटेड पावर है, कहीं कहीं ना कहीं जो लेजिस्लेचर है, पार्लियामेंट है, उसके ऊपर भी एक चेक है, वो लिमिटेड पावर इंपोज करती है उसके ऊपर कि आप अमेंडमेंट कर सकते हो, लेकिन not beyond a limit. You can not amend anything in the constitution even if you have hundred percent majority, even if you have hundred percent majority. ऐसा नहीं कि कुछ भी कर लो आप। वो भी अपने आप में क्वेश्चन है एक कि अगर एक पार्लियामेंट में अगर एक पर्टिकुलर लेजिस्लेशन के पीछे हंड्रेड परसेंट एग्री करते हैं सारे मेंबर्स कि होना चाहिए, क्या वो एक्ट भी कॉन्स्टिट्यूशनली क्वेश्चन हो सकता है? मे भी ऐसा भी कभी केस आए कि जिस एक पर्टिकुलर एक्ट के ऊपर हंड्रेड परसेंट मेजोरिटी है पार्लियामेंट की, पूरा पार्लियामेंट उसके पीछे है, तो उसका मतलब यही है कि पूरी कंट्री चाहती है टेक्निकली देखें तो, लेकिन वो एक्ट बेसिक स्ट्रक्चर के अगेंस्ट है या बेसिक प्रिंसिपल्स के अगेंस्ट है, स्पिरिट के अगेंस्ट है, तो क्या कोर्ट उसको नलीफाई कर सकती है अगर हंड्रेड परसेंट मेजोरिटी भी हो जाए?
अब ये वो बच्चा करेगा जिसने पूरी तरह बेसिक स्ट्रक्चर को समझा है। सिर्फ ये नहीं है कि बेसिक स्ट्रक्चर क्या होता है, क्या क्या एस्पेक्ट है, कौन कौन सी जजमेंट है इसके अंदर। ये उसके अगला क्वेश्चन है, थर्ड डिग्री का क्वेश्चन है ये। जब आप बेसिक कर लो बेसिक स्ट्रक्चर के, उसके बाद जब आप समझ पे आते हो तब इस लेवल पे पहुंचते हो। Next is reservation of seats for women in the institution of local self government has had a limited impact on the patriarchal character of the Indian political process. Comment. Again, अब देखो क्वेश्चन क्या है। अब पहला क्वेश्चन इसमें, अब जब आप पंचायती राज की बात करते हो, पंचायती राज से क्वेश्चन है, हर बार क्वेश्चन आया था पंचायती राज से एक, है ना। तो पंचायती राज पे क्वेश्चन अगर ये पूछ रहे हैं तो ये पूछ ये नहीं पूछ रहे कि क्या रिजर्वेशन है और क्या फैसिलिटीज हैं या क्या पावर्स दी गई हैं वुमेन पार्टिसिपेंट्स को, और ये नहीं पूछ रहे कि वुमेन से आ, क्या फ़ायदा हुआ है, what is the importance of participation of women self government for the women as well as for the governance, है ना। अब आधे बच्चे अगेन यही लिखा आएंगे कि वुमेन ने क्या कंट्रीब्यूट किया या वुमेन की का स्टेटस कैसे इंप्रूव हुआ है जी, वुमेन को एम्पावरमेंट हो गई इतने पार्टिसिपेट। वो क्वेश्चन स्पेसिफिक पूछ रहा है, वो पूछ रहा है कि क्या इंपैक्ट हुआ किस पे, patriarchal nature of Indian political process पे। पॉलिटिकल प्रोसेस क्या है, कितने लोग इलेक्शन में खड़े हो रहे हैं, कैंडिडेट्स, फिर पॉलिटिकल पार्टीज, फिर इलेक्शंस, फिर गवर्नमेंट। पॉलिटिकल प्रोसेस स्टार्ट होता है आपका इलेक्टोरल प्रोसेस है कि लोग खड़े हो रहे हैं, कितनी वुमेन खड़ी हुई हैं इस ये पार्लियामेंट, ये जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट में जब हमने इनको अपॉर्चुनिटी दी तो कितनी पार्टिसिपेशन वुमेन की बढ़ रही है, पॉलिटिकल पार्टीज में कितनी वुमेन इन्वॉल्व हो रही हैं, कितनी वुमेन फाइनली पार्लियामेंट या स्टेट लेजिस्लेचर में पहुंच रही हैं और उनमें से कितनी गवर्नमेंट का गवर्नमेंट का पार्ट बन रही हैं। ये पूरा पॉलिटिकल प्रोसेस है। अब अगर किसी के पास डाटा नहीं है तो क्या क्वेश्चन अटेम्प्ट करोगे आप? It's a typical third degree question अगर समझ आया आपको तो। अगर डाटा आपने याद किया हुआ है कि हाँ जो वुमेन पार्टिसिपेशन है in the fighting of elections वो इतना बड़ा है और पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर वुमेन की इन्वॉल्वमेंट इतनी बड़ी है, है ना, और या फिर आ, मतलब अल्टीमेटली uh, इतनी परसेंटेज वुमेन पार्लियामेंट में बढ़ी है, तो ये क्वेश्चन आपको ये बताता है कि आपको किस डिग्री तक पढ़ना है। अब जब पढ़ ही रहे हो पंचायती राज तो उसमें थोड़ा सा एडिशनल ये करने में हर्ज कोई नहीं है। अब ये टिपिकल क्वेश्चन जो है ये पेपर वन और पेपर टू का अमलगमेशन है, मल्टी डिसिप्लिनरी क्वेश्चन है, सोशल इश्यूज का जेंडर में और पंचायती राज, जेंडर और पंचायती राज को मिला के क्वेश्चन बनाया गया ये।
जब जेंडर हम करते हैं तो पॉलिटिकल एम्पावरमेंट में ये करते हैं कि कितने परसेंटेज, वही मिक्सिंग करनी है बस क्वेश्चन की। अब नाइन्थ क्वेश्चन है, Attorney General is a chief legal adviser and lawyer of the Government of India, discuss. हाँ, ये क्वेश्चन सिंपल है, ये हम फर्स्ट डिग्री का क्वेश्चन हम कह सकते हैं, लेकिन कई बच्चे अटॉर्नी जनरल को छोड़ ही देते हैं, तो लेकिन कहेंगे इसको फर्स्ट डिग्री पे ही कि यूनियन एग्जीक्यूटिव के अंदर जब आप अटॉर्नी करते हो सारे, तो अगर आप प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर ये करके छोड़ दो, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, आगे अटॉर्नी और ये करो ना, तो फिर थोड़ा सा मुश्किल है। लेकिन एक सीरियस स्टूडेंट तो सारे जो ऑर्गन्स हैं यूनियन एग्जीक्यूटिव के वो करेगा ही, तो उसको chief legal adviser and lawyer of the government कहते हैं, डिस्कस करना है इसको। तो ये क्वेश्चन एज it is हम करते हैं, तो कोई बड़ी बात नहीं है, फर्स्ट डिग्री क्वेश्चन है। Last is individual parliamentarian role as a national maker is on a decline, which in turn has adverse impact the quality of debates and their outcome. Discuss. क्या बढ़िया क्वेश्चन है, it's a wonderful question. जो प्राइवेट मेंबर बिल हैं या जो इंडिविजुअल पार्लियामेंटेरियन के पास पावर है कि वो बिल ला सकता है, वो ट्रेंड कम हो रहा है, है ना, जिससे वो कह रहा है कि quality of debates in the कम हो रही है। Typical third degree. Third degree क्या, ये तो अच्छे से पढ़ के ही जब आप पढ़ते जा रहे हो, थोड़ा सा डिबेट्स के अंदर घुस रहे हो, इश्यूज के अंदर घुस रहे हो, पार्लियामेंट्री प्रोसेस का क्वेश्चन है ये कि पार्लियामेंट के अंदर क्या प्रोसेस है। एक टाइम पे आपको बीस पच्चीस साल पहले मतलब इतनी बुरी हालत थी पार्लियामेंट की, लड़ाइयाँ होती थी पार्लियामेंट में कई बार, स्टेट्स में आप जूते चल रहे हैं, चप्पल चल रहे हैं, कुर्सियाँ उखाड़ रहे हैं। अब लास्ट दस साल से पंद्रह साल से बहुत इंसिडेंट्स कम हो गया कंपैरेटिवली, है ना। तो वो कहते हैं जब इतने, इसका मतलब हम ये क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि जो पार्लियामेंटेरियन अब आ रहे हैं, क्या वो कैपेबल नहीं है कि वो अपना बिल लेके आए, कोई कोई एक्ट लेके आए, कोई नया लॉ लेके आए, ताकि उस पर डिबेट हो, either or they are simply toeing the party lines. तो ये एक ट्रेंड देखा गया है। अब आप नेहरूवियन एरा देखो या फिफ्टीज सिक्सटीज सेवेंटीज देखो, उसमें बड़े जो टॉवरिंग पर्सनैलिटीज थी, लीडर्स थी, they used to bring their own act for debate in the parliament कि हम ये एक्ट लेके आए हैं, और एक प्राइवेट मेंबर भी ला सकता है अपना बिल, कोई ज़रूरी नहीं है कि पॉलिटिकल पार्टी की तरफ से ही आए, एक प्राइवेट मेंबर भी अपना बिल ला सकता है। तो वो लाता था कि मैं ये डिबेट कराना चाहता हूँ इस पर, और बन लॉ बन भी जाते थे। लेकिन उससे फिर उससे क्या है, सारे सारे पार्टी एक जब जब कोई एक बिल पॉलिटिकल पार्टी लेके आ रही है, देखो उसमें क्या इशू होता है कि अगर पॉलिटिकल पार्टी लेके आ रही है तो एक पॉलिटिकल एंगल उसमें आ जाता है कि आप दूसरी पार्टी को उसको अपोजिशन करना ही करना है, चाहे वो एक्ट कितना भी ठीक हो कितना नहीं है, तो खुल के वो कभी भी सपोर्ट नहीं करेंगे, समर्थन नहीं करेंगे। आजकल वो जमाना नहीं है।
आजकल तो जैसी वल्गरिज्म चल रही है हमारी कंट्री में कि एक अगर पार्टी पावर में है वो बिल लेके आती है कोई, howsoever beneficial it may be for the country, the other political party will oppose it blindly without thinking कि ये कंट्री के लिए कितना बेनिफिशियल है कितना नहीं, rather than constructively criticising it कि आप इसमें ये चेंजेस लेके आओ जिससे ये चेक्स एंड बैलेंसेज हों, वो क्रिटिसाइज ही करते हैं तो खराब ही है जी। एंड they create a मतलब भ्रम क्रिएट करते हैं। लेकिन अगर वही बिल एक एक्ट एक प्राइवेट मेंबर लेके आता है जिसकी कोई पॉलिटिकल एस्पिरेशन नहीं है, तो डेफिनेटली उसके ऊपर जो डिबेट होंगी वो मच बेटर हो सकती है। अब टिपिकली देखो ये ये क्वेश्चन इस तरह से कोई नहीं कराता। ये आप जब अखबारों में पढ़ते हो, किसी आर्टिकल में you come across कि ये डिस्कस किया गया है, तो उससे धीरे धीरे आपकी कैपेबिलिटी बन जाती है। टिपिकल थर्ड डिग्री क्वेश्चन। अब आप देखो हार्डली दो क्वेश्चन पेपर में वन डिग्री के आए हुए हैं और एक क्वेश्चन टू डिग्री का है दस में से, तो सात क्वेश्चन थर्ड डिग्री के हैं, सात क्वेश्चन थर्ड डिग्री के हैं और दो क्वेश्चन वन डिग्री के हैं और एक क्वेश्चन सेकंड डिग्री का है। एक या दो क्वेश्चन लगा लो जैसा भी है, एक ही क्वेश्चन। तो मतलब does it influence your selection of text, does your does it influence कि आपको यूपीएससी में किताबें इंपॉर्टेंट है या पढ़ने का स्टाइल इंपॉर्टेंट है? सच आप, आप जो मैंने आपको ये डेप्थ दी है, आप इससे अपने आप कंक्लूड करो कि वेदर मैं आपको ये रेफर कर दूं कि लक्ष्मीकांत पढ़ लो ये इंपॉर्टेंट है, या मैं आपको ये सिखाऊं कि बेटा लक्ष्मीकांत अगर पढ़नी है या कोई लेक्चर सुनना है आपने किसी भी इंस्टीट्यूट का, किसी भी टीचर का लेक्चर सुनना है या कोई और बुक पढ़नी है, नोट्स पढ़नी है, उसको पढ़ना कैसे है, कैसे पढ़ना है, कहाँ तक पढ़ना है और कैसे अपने अंदर एक कॉन्फिडेंस जनरेट करना है कि हाँ मैं थर्ड डिग्री तक पहुंच गया भाई। तो मेरे को मिलोगे आके, मैं तो ये पूछूंगा कि भैया कौन सी डिग्री तक पहुंचे, आप कहोगे सर फर्स्ट डिग्री पे पहुंचे बैठे हैं अभी तो इस सब्जेक्ट में, सर सेकंड डिग्री पे पहुंच गए अब, सर थर्ड डिग्री पे पहुंच गए, सर थर्ड क्या चौथे पे पहुंचने वाले हो गए अब तो, बस इसे मैं कहूँगा भाई इससे आगे नहीं जाना, कहीं पीएचडी करने बैठ जाओ। तो हमारी ये टर्मिनोलॉजी अगले एक साल तक रहेगी, first degree, second degree, third degree, तो याद रखनी है हमेशा। <laughs> तो ये मैंने आज, मैं कर कुछ और रहा था तभी दस मिनट लेट हुआ मैं, लेकिन मेरे को सेटिस्फेक्शन हुई अंदर से कि यार ये मैं बेकार काम कर रहा हूँ। मैं आपको बुक्स बता के कर दूँ, काट दूँ और मुझे लगे, पर मुझे उस चीज़ से सेटिस्फेक्शन नहीं मिलती। मुझे मिलती है कि हाँ आप एक्चुअल में if you are learning something और आपको तरीका आ रहा है करने का। अदरवाइज तो देखो बुक लिस्ट तो आप कहीं से भी ले लो, वही बुक लिस्ट मैंने बतानी है। कोई अगर मैं अलग से किताबें बताऊंगा तो आप वो किताबें कौन पढ़ना छोड़ दोगे? अगर मैं आपसे कहूँगा कि लक्ष्मीकांत मत पढ़ो तो आप छोड़ दोगे क्या? नहीं छोड़ोगे कभी भी। ना ही मैं एक्सपेक्ट करता हूँ, ना मैं ऐसा बोलूँगा। मैं आपको कहूँगा रमेश सिंह छोड़ दो यार, नहीं पढ़नी बिल्कुल, आप छोड़ दोगे? नहीं छोड़ोगे, फिर भी कोने में दबक के पढ़ते रहोगे, सारे पढ़ रहे हैं।
मैं कहूँगा हिंदू छोड़ दो पढ़ना, अगर आई ए एस बनना है तो छोड़ दोगे? नहीं छोड़ोगे। तो बेटर मैं आपको ये छुड़वाने की बजाय मैं आपको ये बताऊं कि इनको यूज़ कैसे करना है, सो that आप इनके इल इफेक्ट से बच सको और इनको कंट्रोल कर सको। Rather than these books control you और your mind, you are able to control these books कि हाँ हमारे काबू में इतना पढ़ना था, मैंने मैंने पढ़ लिया। ठीक है जी। So this was all for today. तो नेक्स्ट लेक्चर में अब मैं पॉलिटी को ही उठा रहा हूँ, पॉलिटी की बुक्स उठाऊंगा। हम प्रैक्टिकली देखेंगे कि आपको कैसे पॉलिटी की बुक्स ये रिकमेंडेड हैं, है ना, ये रिकमेंडेड बुक्स हैं, इसमें कहाँ तक पढ़ना है और सेकंड डिग्री थर्ड डिग्री तक कैसे आना है। तो आप फिर देखोगे कि एक्चुअल टेक्सचुअल ओरिएंटेशन हो रही है आपकी, rather than I am being telling you text, आपकी टेक्सचुअल ओरिएंटेशन हो रही है कि अगर मैंने ये पढ़ लिया तो ये एंड नहीं है, ये बिगिनिंग है। ये फर्स्ट डिग्री का मैंने कर लिया, सेकंड डिग्री का ऐसे करना है, थर्ड डिग्री का ऐसे करना है, और इसके लिए ये सोर्स है, इसके लिए ये सोर्स है, इसके लिए ये सोर्स। और कभी आप देखोगे पेपर में मार नहीं खा सकते, लेकिन मेहनत के का कोई वो नहीं है, सब्स्टिट्यूट नहीं है। You have to do hard work. ठीक है जी। So thank you very much. So.